हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव इस दोपहर की दम पर आपका स्वागत करता है, जहां पर हम फिर से करने जा रहे हैं एक नई जंग जो कि है आईसीएआर के लिए, Indian Council of Agricultural Research, जहां पर आज हम करेंगे बैटल 16, मतलब मॉक टेस्ट 16। बहुत ही बढ़िया स्पीड से हम चल रहे हैं क्योंकि हर रोज प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चंस का। वहां पर हम जीके हो, यहां पर पूरा जीके मतलब हिस्ट्री वहां पर आपको मिल रही है, ज्योग्राफी है, करंट अफेयर्स के कुछ क्वेश्चंस हम रखते हैं, यहां पर आपको एग्रीकल्चर के क्वेश्चन मिलते हैं। सिमिलरली आज भी हम एक करेंगे मिक्स यहां पर, ठीक है। Nidhi good afternoon, Drishti good afternoon, Krishna good afternoon, Shweta, Saima, Priya, सभी को गुड आफ्टरनून, भर भर के गुड आफ्टरनून। लेकिन अभी फोकस करेंगे हम कहां पे, यहां पर। तो एक बार सभी लोग थम्स अप कर देंगे कि मेरी वॉइस आप तक आ रही है, फिर हम बढ़ते हैं अगले स्लाइड की तरफ। निवेदिता गुड आफ्टरनून, जल्दी से थम्स अप कर दीजिए, फिर बढ़ेंगे अगले। अच्छा, सौरभ ने कह दिया सर रेडी हैं, सौरभ ने कह दिया है थम्स अप, ठीक है। तो गाइस आगे बढ़ते हैं अगले स्लाइड की तरफ। अगला स्लाइड है, अपने अंदर के डर को खत्म कर दो, नहीं तो कल डर आपको खत्म कर देगा। सही बात है, पहले अगर हम के किसी एग्जाम को क्रैक करना है तो सबसे पहले खुद के अंदर के डर को खत्म करना होगा। कई लोग कहते हैं सर मुझे डर लग रहा है कि मैं एग्जाम नहीं निकाल पाऊंगा। जब आप ही डरोगे तो कैसे निकालोगे? पहले उस डर को खत्म करिए और प्रैक्टिस करना स्टार्ट करिए, क्योंकि परिश्रम से तो हमें पीछे हटना ही नहीं है। और मोटो क्या है अपना, झुकेगा नहीं, तो आखिरी दम तक नहीं झुकेंगे। जब तक हम सिलेक्शन ले नहीं लेते तब तक हम नहीं झुकने वाले, क्योंकि आईसीएआर इस बार पार करना है, ठीक है। हाँ, good afternoon army lover, Radhe Radhe, Ajay good afternoon. तो चलिए कुछ अपने रियल वॉरियर से मिलते हैं जिन्होंने बहुत अच्छे तरह से होमवर्क किया था पिछले क्लास का, और उनके कुछ नाम इस प्रकार हैं: प्रतीक्षा, कुनिका राणा, शुभम शर्मा, रिंपा दास, प्रिया शाहनी, प्रिया बुंदेला, जितेंद्र, अंकु और शुभ्रा। तो आप सभी लोगों को कॉन्ग्रेचुलेशंस, आप रियल वॉरियर्स हो। वैसे तो मेरे सारे वॉरियर्स ही हैं, वैसे और भी लोगों ने कमेंट किए थे, पर सारे नाम मैं यहां पे मेंशन नहीं कर पाऊंगा क्योंकि ये जगह तो छोटी सी है, ठीक है। लेकिन योद्धाओं, आप क्लास में आते हो, आखिरी दम तक लड़ते हो, उसके लिए सभी को सैल्यूट। और सिलेक्शन लेना है, बॉम्बे आना है, फिर क्या करना है, पार्टी करेंगे, पार्टी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आर यू गाइस रेडी? तो एक बार देख लेंगे यहां पे सिलेबस, सिलेबस देख लेते हैं जीके का, क्योंकि देखिए यहां पर इंपॉर्टेंट क्या है, एग्रीकल्चर के क्वेश्चन है, ठीक है। क्या है एग्रीकल्चर के, रिसर्च इंस्टीट्यूट के क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, क्या है, रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है। फिर वहां पे आपको हिस्ट्री का इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। फिर जनरल पॉलिसी, कल्चर, ये सारा इंपॉर्टेंट पार्ट रहेगा आपके पास, ठीक है। तो इसको करना है। अगले स्लाइड पे बढ़ते हैं। पहला प्रश्न, where is the Periyar tiger reserve? Periyar बाघ संरक्षित क्षेत्र कहां है? केरला, आसाम, कोलकाता, वेस्ट बंगाल। बड़े आराम से लोग आंसर दे देंगे। आ, आकाश कह रहे हैं सर केरला होगा। प्रिया ने कहा सर केरला, आग लगा दो केरला में। सौरभ, रिम्पा, नेहा, केशव, अंकु, ओ भाई आराम से आराम से, नाम नहीं दिख रहे। कैप्टन मॉर्गन केरला कह रहे हैं, तो यहाँ पे सही जवाब होगा केरला। सर हमें पता है केर, पेरियार टाइगर रिजर्व केरला में है। अब देखिए नेशनल पार्क इंपॉर्टेंट है, तो मानस कहां पर है? आसाम में है। कौन सा? मानस। दूसरा कौन सा है? काजीरंगा। और क्यों इंपॉर्टेंट है काजीरंगा? तो वन हॉर्न राइनो के लिए। किसके लिए? वन हॉर्न राइनो, ठीक है, ये भी याद रखना है। वेस्ट बंगाल में आपको कौन सा मिलेगा? गोरुमरा, ठीक है, कौन सा? गोरुमरा, बक्सा और सुंदरबन, ठीक है, ये भी याद रखेंगे हम। बहुत बढ़िया, वन हॉर्न राइनो के लिए फेमस है काजीरंगा। कहां पर है? आसाम में। आगे बढ़ेंगे। Sirajuddaula the Nawab of the Bengal was defeated in the battle of Plassey in the year. Bengal का नवाब सिराजुद्दौला किस वर्ष पलासी के युद्ध में पराजित हुआ था? 1755, 56, 57 और 52। सौरभ ने कहा है सर संतावन, संतावन यहां पर हमने याद किया हुआ है sir. Captain Morgan, Aarti, Drishti, Kunika, Jitendra, Dharampal, Dharmendra, AB Krishna, very good. यहां पे करेक्ट आंसर होगा। अरे भैया ये ऑप्शन नंबर वन कैसे दे दिया, ये गलत है भैया। बिल्कुल योद्धा आप बिल्कुल करेक्ट हो। सत्रह सौ सत्तावन हम कैसे भूल सकते हैं, जहां पर ब्रिटिश, मतलब ब्रिटिश की तरफ से कौन थे? रॉबर्ट क्लाइव। कौन थे? रॉबर्ट क्लाइव और सिराजुद्दौला के बीच में ये युद्ध हुई थी, ठीक है भैया, बैटल हुई थी, ये याद रखेंगे। हाँ बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हंसते हंसते आंसर देंगे, सारे सही होंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। The first satellite of India sent into space was, अंतरिक्ष में भेजा गया भारत का पहला उपग्रह था। भास्कर, रोहिणी, आर्यभट्ट और एप्पल। ओके, यहां पे सब कह रहे हैं sir C C C C Aryabhata, तो यहां पे करेक्ट आंसर होगा आर्यभट्ट। देखिए अर्थ का एक ही नेचुरल सैटेलाइट है, अर्थ का एक ही नेचुरल सैटेलाइट है, वो कौन सा है? मून है, ठीक है। अब अगर सबसे पहले ज्यादा पूछ लिया जाए कि सबसे ज्यादा सैटेलाइट किसकी है, ठीक है, मून किस, यहां पे क्वेश्चन लोग पूछते हैं सबसे ज्यादा मून किसके है, मून तो एक ही है भैया, वो एक नेचुरल सैटेलाइट है, उसका नाम हमने रखा है मून। तो मून नहीं पूछेंगे कि सैटेलाइट सबसे ज्यादा किसकी है, तो हमें बताना होगा वहां पे किसकी, सैटर्न की है। किसकी है? सैटर्न की है। कितने हैं? 82 हैं, ठीक है। आपको बताना होगा आपसे पूछ लेगा गैनीमिड, क्या गैनीमिड ये किसका है, तो आप बता दीजिए सबसे बड़ा है वो भी किसका, जुपिटर का है। किसका है? जुपिटर का है, ये भी याद रखेंगे। फोबोस, पहला होमवर्क आ गया, होमवर्क आपका फोबोस किसका है बताना है आपको, ठीक है। हाँ शुभ्रा गुड आफ्टरनून। सौरभ ने कहा जुपिटर, जुपिटर मार्स, ठीक है, यहाँ पे लोगों का आंसर आ रहा है, लेकिन ये होमवर्क रहेगा, देखते हैं कितने रियल वॉरियर्स और निकल कर आते हैं। अगले प्रश्न पे बढ़ेंगे। Colonial rule was first established in, औपनिवेशिक शासन सर्वप्रथम कहां स्थापित किया गया था? बंगाल, सूरत, दिल्ली, बॉम्बे। यहां पे आ, सब कह रहे हैं आ, सूरत में कहा है सौरभ ने, बाकी लोग क्या कह रहे हैं, दीप्ति ने कहा है सूरत। हाँ फोबोस और ठीक है, सबको याद है, ठीक है। आ, प्रतीक्षा कह रहे हैं सर बंगाल होगा, आग लगा दीजिए बंगाल में। कुछ लोग कह रहे हैं सूरत। तो भैया यहाँ पे कंफ्यूजन हो गया, कतई जहर क्वेश्चन, क्या हो गया, कंफ्यूजन ही कंफ्यूजन है, ठीक है। यहाँ पे सूरत लोग बहुत से लोग कह रहे हैं, तो करेक्ट आंसर भैया बंगाल है, सूरत नहीं है। क्या है? बंगाल करेक्ट आंसर है, सूरत नहीं है। सौरभ बंगाल सही होगा। प्रिया हंड्रेड परसेंट आप कह रहे हो बी, यहाँ पे करेक्ट ए होगा, ठीक है, Bengal is the correct answer. आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following is an example of rabi crop? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, क्योंकि भैया क्रॉप से क्वेश्चन तो छोड़ना ही नहीं है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन रबी फसल का उदाहरण है? वीट, पैडी, कॉटन, ग्राउंडनट। बहुत बार किया गया ऐसा क्वेश्चन। लोगों ने कहा सर वीट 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 पे आग लगा दो, मतलब ऑप्शन नंबर वन पे सांप मत बिठाना, ठीक है भैया सांप नहीं बिठाएंगे। यहाँ पे करेक्ट आंसर जो होगा वो वीट होगा। आपको याद रखना है तीन तरह के क्रॉप होते हैं, कौन कौन से होते हैं? रबी होता है, खरीफ होता है, ठीक है, और जेड होता है। तो जेड वाले दो महीने के लिए होते हैं, ये आपको पता है। और इसका एग्जाम्पल क्या है? वाटरमेलन। क्या है? वाटरमेलन बहुत खाया होगा आप लोगों ने, ठीक है, गर्मियों में तरबूज। हाँ वेरी गुड, रबी अक्टूबर, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। यहाँ पे किसने जवाब दिया है? हनी ने जवाब दिया है, फ्यूचर टीचर वेरी गुड, ठीक है, प्रतीक्षा वेरी गुड। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ, लेकिन एक गुजारिश, सभी लोग फटाफट से शेयर करेंगे और लाइक करेंगे, फिर हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाँ रिम्पा वेरी गुड। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा। What port is called queen of Arabian Sea? अरब सागर की रानी किस बंदरगाह को कहा जाता है? कोची, मुंबई, सूरत, कांडला। यहां पे लोग कह रहे हैं सर कोची होगा, कोची कोची। सौरभ, अफसाना, अफान, रौनक, चंदन, कैप्टन मॉर्गन ने कह दिया हंड्रेड परसेंट। तो भैया यहां पे करेक्ट आंसर होगा कोची। और सबसे बड़ा बिगेस्ट पोर्ट या मैं कहूं बिजिएस्ट पोर्ट कौन सा है बताइए? बिगेस्ट या बिजिएस्ट पोर्ट कौन सा है? फटाफट से बताएंगे कौन सा है।
मुंबई का है, लेकिन भैया नाम क्या है, पोर्ट का नाम क्या है? नवा शेवा यहाँ पे नाम दे रहे हैं, Jawaharlal Nehru port. Okay okay, मैं समझ गया, सबको पता है भैया। यहाँ पे जे एल एन पोर्ट जो है वो सबसे बिजिएस्ट पोर्ट है, ठीक है। हाँ वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर, in which state is Gandhi Sagar dam constructed? Gandhi Sagar बांध किस राज्य में बनाया गया है? महाराष्ट्र, हिमाचल प्रदेश, राजस्थान और मध्य प्रदेश। आ, यहां पे कह रहे हैं लोग, ठीक है, उसका क्वेश्चन एमपी आ रहा है। ब्रिम्पा, सौरभ, विकास, धर्मेंद्र, केशव, मिन्हाज, अभिजीत, दिव्या, श्वेता, नीरज, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर होगा, सोनाली ने भी बिल्कुल करेक्ट आंसर दिया है, मध्य प्रदेश, ठीक है। अब आपको बताना है सरदार सरोवर डैम कौन सी नदी पे है? सरदार सरोवर डैम कौन सी नदी पर है? बहुत इजी क्वेश्चन है। चंबल नदी नहीं है दोस्तों, नर्मदा नदी। हाँ अभी सही आ रहा है, नर्मदा नदी है, यमुना नदी भी नहीं है, नर्मदा नदी है। कौन सी है? नर्मदा नदी है। और आपको हाईएस्ट डैम अगर पूछ ले, मतलब कौन सा डैम हाईएस्ट पे है, तो वो है टेहरी डैम। कौन सा है? टेहरी डैम। कौन से नदी पर है? भागीरथी रिवर पे। किस पे है? भागीरथी रिवर पे। ये भी याद रखेंगे। सबसे बड़ा डैम पूछ ले, बिगेस्ट डैम आपसे अगर पूछेगा तो आपको क्या देना है जवाब? हीराकुंड, ठीक है। वो कहां पर है? वो है अपना महानदी पे है। कहां पर है? महानदी पे, ठीक है। कौन से डिस्ट्रिक्ट पे है आप बताएंगे फटाक से? संबलपुर में है, ओडिशा में, ठीक है, ये भी याद रखना है। यस, हीराकुद डैम है, महानदी पे है, ओडिशा में है, संबलपुर डिस्ट्रिक्ट है। वेरी गुड, सभी लोगों ने करेक्ट जवाब दिया है। विराट, हनी, कैप्टन मॉर्गन। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, लेकिन उससे पहले हम यहां पर देखना चाहेंगे, testbook लेकर आया है हैप्पी आवर्स सेल, जहां पर आपको 399 में पास दिया जा रहा है। पहले आप 450 एग्जाम की तैयारी कर पाते थे 399 में, अभी है 470। और पहले मिलते थे आपको 30,000 मॉक, अब मिल रहे हैं आपको 34,000 मॉक, ठीक है, जहां पर आप डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। पास बाय करते वक्त आप यूज कर सकते हो कोड GAMPASS। यहां पर कोड क्या है? GAMPASS, जहां पर आपको सीधा का सीधा 10% डिस्काउंट मिल जाएगा। आप इसको यूज करिए और तैयारी को पुख्ती करिए। कैसे इसको बाय करना है एक बार देख लेते हैं। सिंपली आपको यहां पे गूगल पे जाना है, गूगल पे जाने के बाद यूट्यूब ओपन कर लीजिए।
तो यूट्यूब हम ओपन कर लेते हैं। यूट्यूब चले गए testbook डॉट कॉम पर और फिर किसी भी वीडियो पर चले जाइए। लाइव चल रहा है अपना वीडियो, इसी को ओपन करते हैं और डिस्क्रिप्शन पे आ जाते हैं। डिस्क्रिप्शन पे आते ही आपको एक मिलेगी teacher link, teacher link open कर लेना है और एक न्यू पेज ओपन होगा जहां पर आपको monthly testbook pass 299, yearly testbook pass 399, lifetime testbook pass 599 और यहां पे हम कूपन अप्लाई करेंगे। कूपन क्या है अपना, G A M P A S S और इसको कर देंगे अप्लाई। देखिए यहां पे 10% डिस्काउंट हो गया। बहुत से लोग अभी भी आईसीएआर के टेस्ट सीरीज नहीं ढूंढ पा रहे हैं, तो सिंपली यहां पे देखिए सर्च बॉक्स है, इसमें हमें क्या लिखना है, आईसीएआर और सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करोगे आपके सामने टेस्ट सीरीज आ जाएंगी आईसीएआर की। यहां पे आप देख सकते हो 93 टोटल टेस्ट हैं और 15 फ्री टेस्ट है। तो आप आज ही जाइए और टेस्ट को लगाइए और अपने आप को पहचानिए कि आप किधर पर स्टैंड करते हो। तो चलिए अपन बढ़ते हैं अपने पीपीटी की तरफ वापस से और यहां पर अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा। The state with the largest monazite resource in India is. Bharat में सबसे बड़ा मोनाजाइट संस्थान वाला राज्य है आंध्र प्रदेश, केरला, तमिलनाडु, उड़ीसा। यहां पे लोगों बोल रहे हैं केरला होगा, कुछ लोग बोल रहे हैं सर तमिलनाडु। प्रतीक्षा कह रहे हैं सर केरला में आग लगाइए। नहीं नहीं, केरला में नहीं आग लगाएंगे, ठीक है। यहां पे करेक्ट आंसर जो है वो है केरला। क्या है? केरला है। आग नहीं लगाएंगे क्योंकि बहुत अच्छी जगह है और इसको आग लगा के क्यों हम खराब करें, ठीक है। केरला की राजधानी क्या है? तिरुवनंतपुरम। क्या है? तिरुवनंतपुरम, ये भी याद रख लीजिए, ठीक है। अभी हमने देखा कि पेरियार रिवर, यहां पे पेरियार रिवर भी है और पेरियार नेशनल पार्क भी है, दोनों चीज है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे मंदिर है, कौन सा है? अयप्पा का मंदिर है, ये भी याद रखेंगे, अयप्पा टेम्पल है यहाँ पर, ठीक है। न्यूज में था कुछ समय पहले। हाँ, Kerala is the correct answer. आगे बढ़ेंगे, साइलेंट वैली, वेरी गुड, यहां पे साइलेंट वैली भी है। क्या है? Silent valley. चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Match the following, Bharatanatyam Uttar Pradesh, Kathak Tamil Nadu, Kuchipudi Kerala, Mohiniyattam Andhra Pradesh. इतनी बार किया है गाइस, यहां पे तो अब ट्रिक यूज कर लेना है हमें, वो दिन आ गए कि अब हम ट्रिक यूज करेंगे, ठीक है। यहां पे देखते हैं किसका करेक्ट आता है। यहां पे आकाश ने कहा सर 4 होगा। आध्या आ गई है, गुड आफ्टरनून आध्या, फटाफट से जुड़ जाइए।
Three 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 C C option आ रहे हैं सबके, सी सी मतलब यहाँ पे ए का टू कह रहे हैं, मतलब भरतनाट्यम तमिलनाडु के साथ जा रहा है, ठीक है, और बी वन के साथ मतलब कथक। कौन कत्था खाते हैं? यूपी वाले खाते हैं, खई के पान बनारस वाला कत्था लगा के, ठीक है। तो यहाँ पे भैया बी वन हो गया, तो बी वन तो सिर्फ एक ही ऑप्शन में है, बाकी में तो है भी नहीं, तो बाकी तो वैसे भी एलिमिनेट हो जाएंगे। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर थ्री। क्या होगा? ऑप्शन नंबर थ्री। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, Which one of the following is the theme of the International Day of Yoga 2021? अंतरराष्ट्रीय योग दिवस 2021 का विषय निम्नलिखित में से कौन सा है? Yoga at home and yoga with family, yoga for climate action, yoga for wellbeing, yoga for peace. बताइए। यहां पे शुभांगी कह रही है सर बी होगा हंड्रेड परसेंट। तो भैया ध्यान से, सी आ रहा है कुछ लोगों का, कुछ लोगों का ए आ रहा है। यहां पे नीरज ने कहा है सर योगा फॉर वेल होगा। आ, बाकी लोग कंफ्यूज हैं, कुछ लोग थ्री ऑप्शन थ्री ऑप्शन ए को आग लगाइए, बट यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर थ्री होगा। यहां पे कह रहा है yoga at home and yoga with family, भैया घर पे बैठ के योगा करने की बात कर रहा है तो हम तो नहीं करेंगे। योगा फॉर क्लाइमेट एक्शन, भैया योगा एक्शन क्यों करें हम, क्लाइमेट के लिए क्यों करें? फॉर वेलबींग, कल्याण के लिए, अपनी कल्याण के लिए करेंगे डेफिनेटली, शांति के लिए नहीं, अपनी कल्याण के लिए करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर थ्री। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरह। अगले प्रश्न आपके सामने, When Indian Prime Minister announced the demonetization of thousand and five hundred notes, भारतीय प्रधानमंत्री ने हजार और पांच सौ के नोटों के विमुद्रीकरण की घोषणा कब की? नवंबर 2016, नवंबर 2016, सॉरी, अच्छा टाइम अलग अलग है भैया, तो टाइम ध्यान दीजिएगा, 8 पीएम, 9 पीएम और यहां पे दिया है नवंबर, 8 नवंबर 8 पीएम और 7 पीएम। बताइए कितने लोग उस समय झटके से खा गए थे? समय तो नहीं भूला होगा आपने। 8 पीएम, 8 पीएम सभी लोग कह रहे हैं, मतलब ऑप्शन नंबर थ्री के साथ जा रहे हैं कि सर 8 नवंबर को 8 बजे उन्होंने झटका दिया, ठीक है, सबसे बड़ा झटका। तो यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री। भैया निकलते ही हमें पता चला क्या कि नोट तो बंद हो गए हैं और लाइन लगना स्टार्ट हो गई है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ेंगे। अगला प्रश्न आपके सामने, integrated child development project has been introduced mainly to, एकीकृत बाल विकास परियोजना मुख्य रूप से किसके लिए शुरू की गई है? Reduce infant mortality rate, increase child confidence, reduce child labour और गिव जॉब टू लेडीज।
अच्छा, यहाँ पे कह रहे हैं जोर का झटका है, जोरों से लगा, सही बात है, जोर का झटका था वो सबके लिए। यहाँ पे सब कह रहे हैं सर चाइल्ड लेबर, यहाँ पे चाइल्ड लेबर, चाइल्ड लेबर आ रहा है, लेकिन भैया करेक्ट आंसर यहाँ पे रिड्यूस इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट होगा, रिड्यूस इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट प्रोजेक्ट किससे रिलेटेड है? मॉर्टेलिटी रेट से, ऑप्शन नंबर वन। यस अजय आप करेक्ट हैं, राहुल, सिम, दीप्ति, आदित्य, आदित्य यहां पे चाइल्ड लेबर नहीं होगा, यहां पे इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने, where is the Indian School of Mines located? Indian School of Mines कहां स्थित है? उड़ीसा, झारखंड, बिहार, वेस्ट बंगाल। हाँ नितिन, डेफिनेटली आपका नाम लेंगे, आप बस करेक्ट आंसर पे फोकस रखिए। यहां पे कह रहे हैं लोग झारखंड, झारखंड, कुछ लोग कह रहे हैं उड़ीसा, मतलब दो में कंपटीशन आ गया झारखंड और उड़ीसा में। ऑप्शन नंबर कैप्टन मॉर्गन कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर टू को करेक्ट कर दीजिए, मुझे पता है। कुछ लोग कह रहे हैं सर ए होगा। यहां पे करेक्ट आंसर भैया झारखंड है। क्या है? झारखंड है करेक्ट आंसर। झारखंड में आपको क्या मिलेगा? एक छोटा नागपुर प्लेटू मिलेगा। नाम छोटा है लेकिन कैसा है भैया, बहुत यूजफुल है, मिनरल्स बहुत सारे अवेलेबल हैं वहां पर, ठीक है, ये याद रख लीजिए। छोटा, हाँ, झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची है। क्या है? कैपिटल रांची है, ये भी याद रखना है। बिहार का कैपिटल आप लोग बताएंगे, बिहार का कैपिटल बहुत इजी है, क्या है? पटना है। अपने भैया लोग मतलब अच्छे अच्छे लोग भी यहां पर रहते हैं, कौन? पटना में, ठीक है। वेस्ट बंगाल का आपको पता है कोलकाता है, ठीक है। ओडिशा का क्या है? भुवनेश्वर है। क्या है? भुवनेश्वर है, यह भी याद रखना है। यस, आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, लेकिन एक बार सभी लोग लाइक करेंगे। देखिए यहां पर अभी अपन दो सौ आठ लाइव है, लेकिन तिरासी लाइक, इसको बराबर कर लेते हैं, फटाफट से एक सौ पचास ले आते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, which of the following is not a financial inclusion scheme? निम्नलिखित में से क्या एक वित्तीय समावेशन योजना नहीं है? प्रधानमंत्री जनधन योजना, सुरक्षा बंधन योजना, अटल पेंशन योजना और हृदय। ओके, यहां पे ओडिशा में सबसे ज्यादा माइंस हैं, आदित्य बता रही हैं। ओके, कैप्टन मॉर्गन कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर फोर हृदय, हृदय, हृदय सभी लोग का आ रहा है। तो भैया जब आप लोग का हृदय इस क्वेश्चन को देख के पिघल गया तो हमारा हृदय भी पिघल जाएगा, ठीक है। तो correct answer option number D होगा। यहां पे क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी होगा, ठीक है, हृदय इज द करेक्ट आंसर.
ठीक है, आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है हुमायूं वाज सक्सीडेड बाय। इतना इजी क्वेश्चन, अरे भैया इसको तो हम पक्का मारेंगे, बहुत मारेंगे। हुमायूं का उत्तराधिकारी बना था अकबर, जहांगीर, शाहजहां, बाबर। ट्रिक लगा लीजिए, आंसर बता दीजिए। लोग कह रहे हैं सर अकबर अकबर अकबर, कैसे पता आपको? क्योंकि यहां पर सर अपन ने ट्रिक सीखी थी। कौन सी ट्रिक सीखी थी? भाजसा ट्रिक सीखी थी। कौन सी? भाजसा, जहां पर बी से क्या थे? बाबर। क्या थे? बाबर। एच से हुमायूं, कौन? हुमायूं। ए से अकबर, ठीक है, जे से जहांगीर, एस से शाहजहां, ए से औरंगजेब। औरंगजेब को क्या कहा जाता था? जिंदा पीर। क्या बोलते थे? जिंदा पीर। अकबर को तो भैया तेरह साल की उम्र में ही राजा बना दिया बैरम खां के संरक्षण में, ठीक है, यह भी याद रखना है। पहला युद्ध जो इनकी तरफ से लड़ा था वो किसने लड़ा था? हेमू के साथ हुआ था और बैरम खां ने लीड किया था, ठीक है, ये याद रखना है। वेरी गुड, पंद्रह सौ छप्पन में, वेरी गुड, बहुत बढ़िया, सेकेंड बैटल ऑफ, ठीक है, सभी को पता है जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर इनका पूरा नाम था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, Who is regarded as the father of the Indian nuclear programme? भारतीय परमाणु कार्यक्रम का जनक किसे माना जाता है? डॉक्टर होमी भाभा, राजा रमन, एपीजे अब्दुल कलाम और जवाहरलाल नेहरू। सब कह रहे हैं sir A option, A option, A option यहां पे करेक्ट होगा। आ, स्वाति, मिथिलेश, अदिति, प्रिया, सौरभ, कैप्टन मॉर्गन, दीदी, यहां पे करेक्ट आंसर जो है वो है option number one, doctor Homi Jehangir Bhabha, जिनको किस नाम से जाना था? न्यूक्लियर प्रोग्राम के, ठीक है, Indian nuclear programme, father of the Indian nuclear programme APJ Abdul sir ji को किस नाम से जाना जाता था? Missile man of India. क्या? मिसाइल मैन ऑफ इंडिया, ये याद रख लीजिएगा। और सबसे अच्छी बात, सिर्फ ये यहां पर साइंटिस्ट नहीं थे, वो क्या थे? प्रोफेसर भी थे, प्रेसिडेंट भी रह चुके थे और राइटर भी थे, क्योंकि इन्होंने बुक जो लिखी है विंग्स, नहीं मैं बुक का नाम नहीं बताऊंगा, आप बताएंगे। सेकंड होमवर्क क्या है? सेकंड होमवर्क बुक बतानी है जो एपीजे अब्दुल कलाम सर जी ने लिखी थी। प्रकाश कह रहे हैं I am new student. कोई नहीं प्रकाश, अगर आप नए हो तो योद्धाओं से मिलिए, यहां पर सारे के सारे वॉरियर्स हैं, आप भी वॉरियर एक तरह से बन सकते हैं, बस आपको आंसर देना है यहां पर। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following is the currency of Japan? निम्नलिखित में से कौन सी जापान की मुद्रा है? येन, युआन, रेनमिनबी और रबल।
यहां पे Saurabh, Neeraj, Aditi, captain Morgan, Deepika, Aditi, Thomas, Abhinay, बाप रे इतना जल्दी, ओए होए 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 होए, मजा आ गया। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा येन। क्या होगा? येन, जो कि जापान की करेंसी है। रेनमिनबी कहां की है? चाइना की है। कहां की है? चाइना की है। और रूबल कहां की है? फटाफट से सारे के सारे लोग बताएंगे। हाँ, येन जो है वो जापान की करेंसी है। रशिया, रशिया, रशिया लोगों ने भर दिया, आग लगा दिया। ठीक है भैया, रशिया तो अपना अच्छा दोस्त है, क्यों आग लगा रहे हो? लगाना है तो किसी और पड़ोसी देश में लगाओ, मजाक कर रहा हूं, ठीक है, सीरियस मत ले लेना, ठीक है। Russia is the correct answer. आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने, According to the census of 2011 is the most populated state in India. 2011 की जनगणना के अनुसार डैश भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य था। वेस्ट बंगाल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और उत्तर प्रदेश। ठीक है, यहां पे लोग कह रहे हैं सर यूपी, यूपी, यूपी। क्यों भैया यूपी वाले इतने ज्यादा गंदे होते हैं जो आपने बोल दिया सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है? नहीं, अच्छे लोग हैं। तो यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो उत्तर प्रदेश होगा। क्या होगा? उत्तर प्रदेश। लेकिन अगर बोल देता डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन सबसे ज्यादा कहां पर है, डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन सबसे ज्यादा कहां पर है, तो बताइए कहां पर होगी? बिहार, बिहार, बिहार लोगों ने कह दिया है बिहार, तो भैया लीजिए यहां पे लिख देते हैं Bihar is the correct answer. अब आपको बोलेगा लीस्ट डेंसिटी, ठीक है, लीस्ट डेंसिटी स्टेट कौन सा था, ठीक है, लीस्ट डेंसिटी स्टेट, ये आप आंसर लिखेंगे homework number three, homework number three, least density state बताना है आपको। कुछ लोग कह रहे हैं गोवा, कुछ लोग कह रहे हैं सिक्किम, कुछ लोग कह रहे हैं अरुणाचल प्रदेश। इसी को कंफर्म करने के लिए हम क्या करेंगे, कमेंट पे आंसर करेंगे। जब ये क्लास खत्म हो जाएगी सभी लोग को यहां पर आंसर करना है। तो एक बार गाइस फटाफट से सारे लोग शेयर करेंगे। यहां पे अभी हम one four, sorry, two forty five live हैं, लेकिन लाइक सिर्फ वन वन एट, ऐसा क्यों? हाँ सिक्किम, सिक्किम बोल रहे हैं, ठीक है, देखते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Who is the writer of the book Kitab al Hind? Kitab al Hind पुस्तक के लेखक कौन है? अल-बरूनी, अबुल फजल, जियाउद्दीन बरानी और तस्मी-, तस्लीमा नासरीन। यहां पे कह रहे हैं ओके अल-बरूनी, अल-बरूनी, सबके आंसर आ रहे हैं। कुछ लोग अच्छा, कुछ लोग अलग भी दे रहे हैं। हिमांशु कह रहे हैं ए, सोनाली, रिम्पा, सौरभ, दलजीत, राहुल, नीरज, राकेश, बहुत बढ़िया। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा अल-बरूनी। उन्होंने लिखी थी किताब उल हिंद। अबुल फजल ने लिखी थी कौन सी? बाबरनामा, कौन सी? सॉरी अकबरनामा, कौन सी? अकबरनामा लिखा था इन्होंने, ठीक है। और पृथ्वीराज रासो, हमें पता है पृथ्वीराज रासो किसने लिखी थी? बरदाई जी ने। कौन से बरदाई जी? बरदाई जी, चंद बरदाई, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। और हुमायूं नामा किसने लिखा था? गुलबदन बेगम ने, ठीक है, कौन? गुलबदन बेगम, ये भी याद रखेंगे। और बाबर जी के पास कोई नहीं था लिखने के लिए, तो बाबर ने खुद लिखी थी कौन सी बुक? बाबरनामा, ठीक है, ये भी याद रखना है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, in India sex ratio refers to the numbers of female per dash males. Bharat में लिंगानुपात प्रति पुरुषों पर महिला की संख्या का दर्शाता है हंड्रेड थाउजेंड, टेन थाउजेंड और वन लाख। सर बोल रहे हैं कि सर ये तो सेंसेक्स में बहुत बार हमने देखा है, सॉरी बजट में और इसमें, कि भैया जब सर्वेक्षण होती है तो हमें पता चलता है कि हजार पुरुषों में से काउंटिंग की जाती है, तो हजार पुरुषों में से काउंटिंग होती है। आपको बताना है अभी करंट क्या है, करंट जो रेशियो है वो कितना है, ठीक है। मैं यहाँ पे फीमेल रेश टू मेल का बताना है आपको। Homework number four, homework number four. यहां पे एम ने बहुत जल्दी रिप्लाई भी कर दिया कि सर सेंसस 2011 के हिसाब से आंसर ये है, लेकिन इसको अपन क्या करेंगे कमेंट बॉक्स में, ठीक है। अच्छा फीमेल ज्यादा है, ओके ओके। अगला प्रश्न आपके सामने, in which of the following state is the Sambhar lake located? Sambhar झील निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? मिजोरम, राजस्थान, गुजरात और पंजाब। लोग कह रहे हैं सर गुजरात, गुजरात कैसे होगा, राजस्थान में आंख लगा दो, रौनक कह रहे हैं, प्रसन्नजीत, प्रतीक्षा, अभिजीत, आ, हनी, कैप्टन मॉर्गन, सनी, आकाश, बबलू। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो राजस्थान होगा। सांबर लेक यहां पर है, तो बताइए इडली डोसा कहां पर होगा? मजाक कर रहा हूं, इडली डोसा कोई लेक नहीं होता है, चिल्का लेक है, तो चिल्का लेक बता दीजिए, आपको पता ही होगा वो है ओडिशा में। कहां पर है? उड़ीसा में है, ठीक है। ये भी सॉल्ट वाटर लेक है, सांबर लेक भी सॉल्ट वाटर लेक है। वुलर लेक जो कि जम्मू कश्मीर में है वो कैसा है? फ्रेश वाटर लेक है, ठीक है। सांबर लेक यहां पर है, तो बताइए इडली डोसा कहां होगा? हाँ ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, Bharatanatyam is a dance form of, Bharatanatyam dash का एक नृत्य रूप है, Rajasthan, Uttar Pradesh, Tamil Nadu, none of these.
यहां पे लोग कह रहे हैं सर तमिलनाडु, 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 तो भैया यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा, कुछ लोग यूपी कह रहे हैं, यूपी कैसे हो सकता है दोस्त, यूपी कैसे होगा आप ये बताओ। UP is not the correct answer. यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा तमिलनाडु। भरतनाट्यम जो है कहां का है? तमिलनाडु का है। कर्नाटक का पूछ लेता अगर तो हमें क्या आंसर देना होता? यक्षगान। क्या बोलते? यक्षगान। ठीक है, अगर आंध्र प्रदेश का पूछ लेता तो हमें पता है आंध्र प्रदेश वाले कच्ची पूड़ियां खाते हैं। कैसी पूड़ियां खाते हैं? कच्ची पूड़ियां, तो कुचिपुड़ी हो जाता। ठीक है, आपसे उत्तर प्रदेश पूछ लेता तो आपको पता है कत्थक खाते हैं, मतलब कत्था खाते हैं, तो ये कत्थक हो जाएगा। ठीक है, केरला का पूछ लेता तो आपको बड़ा इजी है, मोहिनी अट्टम और कथकली, तो ये भी याद रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, playing it my way is the autobiography of which cricketer? Playing it my way किस क्रिकेटर की आत्मकथा है? सौरव गांगुली, राहुल द्रविड़, युवराज सिंह और सचिन तेंदुलकर। सबने कह दिया sir Sachin Tendulkar, captain Morgan, AB de Villiers आए हुए नहीं है, नहीं तो उनका आंसर भी यही होता, वो कहते कि सर यहां पे सचिन तेंदुलकर सर। ठीक है, यहां पे करेक्ट आंसर जो है वो है सचिन तेंदुलकर जी। ठीक है भैया, और सौरव गांगुली जी की बुक क्या है? सौरव गांगुली जी की बुक कौन सी है? ठीक है, हाँ इनको लॉर्ड ऑफ क्रिकेट बोलते हैं। ठीक है, मास्टर ब्लास्टर भी बोलते हैं। सौरव गांगुली की बुक नहीं पता आपको? हाँ, यहाँ पे कैप्टन मॉर्गन ने दे दिया century is not enough, a century is not enough. ठीक है भैया, एक सेंचुरी इनफ नहीं है। उन दादा भैया को बहुत सारी सेंचुरी बनानी थी। ठीक है, दादाजी को बहुत सारी सेंचुरी, तो सेंचुरी इज नॉट इनफ। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, which state is not part of seven sister of north eastern state? कौन सा राज्य पूर्वोत्तर राज्यों की सात बहनों की हिस्सा नहीं है? मेघालय, वेस्ट बंगाल, अरुणाचल प्रदेश और त्रिपुरा। यहां पे लोग कह रहे हैं सर सिक्किम, सिक्किम कहां है आंसर में भाई? सिक्किम तो क्या है, उन सात भाइयों का भाई है। क्या है? ब्रदर ऑफ सेवन सिस्टर। कौन है? सिक्किम। बहुत लकी है कि इसकी सेवन सिस्टर हैं, यहां पर तो एक भी सिस्टर नहीं है, बताइए। <laughs> ठीक है, हाँ यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर टू वेस्ट बंगाल। क्या होगा? ऑप्शन नंबर टू वेस्ट बंगाल। ठीक है, हाँ सभी का यहां पर सही जवाब है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, लेकिन गाइस एक बार सभी लोग लाइक करेंगे। यहां पर हम 265 अभी लाइव हैं और लाइक सिर्फ 146।
ओके, अच्छा आदित्य दीदी के शहर, ओके ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, which of the following is not correctly matched? Himachal Pradesh Shillong, Andhra Pradesh Amaravati, Uttar Pradesh Lucknow, Arunachal Pradesh Itanagar. भैया यहाँ पे कैपिटल पूछ लिया है, इसको तो आप लोग छल्ली छल्ली कर दोगे मुझे पता है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन को तो छोड़ना ही नहीं चाहिए। यहां पे लोग कह रहे हैं सर ए ए ए ऑप्शन होगा, कैप्टन मॉर्गन ने कहा सर बी ऑप्शन होगा। यहां पे दोस्त मेरे नॉट करेक्टली दिया है, नॉट करेक्टली, ठीक है। लोग अभी ए कह रहे हैं तो यहां पे करेक्ट आंसर होगा हिमाचल प्रदेश, क्योंकि हिमाचल प्रदेश की शिलोंग तो है नहीं, तो हिमाचल प्रदेश की क्या राजधानी है वो आप बताएंगे। शिलोंग किसकी राजधानी है? ये मेघालय की है। कहां की है भैया? मेघालय की है शिलोंग, ठीक है। आंध्र प्रदेश की अमरावती दे रखी है, उत्तर प्रदेश की लखनऊ, अरुणाचल प्रदेश की ईटानगर। आसाम की पूछ लेते हैं अगर, तो आपको बोलना है दिसपुर। कौन सा पुर? दिसपुर, ठीक है। ओके, यहां पे लोग कह रहे हैं ठीक है ठीक है, दिसपुर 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 आ गया है। अच्छा हैदराबाद, कंफ्यूज क्यों हो रहे हो हैदराबाद में? हैदराबाद कहां की है? अपने नए राज्य की, वो कौन सा है भैया? तेलंगाना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर यह रहा, Thaipusam a religious festival celebrated in which Indian state? Thaipusam एक धार्मिक त्योहार जो भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, उड़ीसा, तमिलनाडु। यहां पे सौरभ ने कहा सर आंध्र प्रदेश, प्रतीक्षा कह रहे हैं सर मैं स्किप करूंगी, यहां पे खतरनाक लग रहा है। कुछ लोग कह रहे तमिलनाडु, कुछ लोग कह रहे कर्नाटका। भैया कतई जहर क्वेश्चन, क्या हो गया? कतई जहर क्वेश्चन। देखते हैं कितने लोगों को सांप डसता है यहां पर। ओके, यहां पे करेक्ट आंसर कैप्टन मॉर्गन कह रहे हैं सर डी हंड्रेड परसेंट। तो कैप्टन मॉर्गन आप बिल्कुल करेक्ट हैं, हंड्रेड परसेंट थाई पोसम एक रिलीजियस फेस्टिवल जो है वो कहां का है? तमिलनाडु का है। आसाम का भैया बिहू बहुत बार पूछा जाने वाला एग्जाम में, ठीक है। आप बताइए पोंगल कहां का है? पोंगल कहां का है बताइए? पोंगल, पोंगल कहां का है? हाँ यहां पे D is the correct answer है, तमिलनाडु, तमिलनाडु। कुछ लोग कह रहे हैं केरला, भैया कंफ्यूजन है मतलब इसमें। अच्छा तमिलनाडु, ठीक है। अब भैया जब पोंगल वहां का है तो ओणम कहां का है फिर? ओणम कहां का है? ओणम, कंफ्यूजन होता है इन दोनों में लोगों को।
हाँ अभी सही आ रहा है, ठीक है भैया, ठीक है। हाँ प्रसन्नजीत ने करेक्ट दिया है, आ, बाकी लोग, हाँ नैतिक ने भी करेक्ट दिया है, प्रदीप, साइबर। चलिए आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, Jainism and Buddhism were originated during which period? Jain धर्म और बौद्ध धर्म की उत्पत्ति किस काल में हुई थी? Early Vedic period, Indus valley civilization, Mesolithic age और यहाँ पे लेटर वैदिक पीरियड। कैप्टन मॉर्गन ने कहा है सर, अच्छा यहाँ पे ए ऑप्शन आ रहा है, कुछ लोगों का डी आ रहा है, मतलब कुछ लोग कह रहे हैं सर अर्ली वैदिक होगा, कुछ लोग कह रहे हैं सर लेटर वैदिक होगा। यहां पे बात की जा रही है जैनिज्म और बुद्धिज्म की। अच्छा लेटर, अभी सबने लेटर लेटर कर दिया, किसको लेटर भेजे? लेटर नहीं भेजना है, व्हाट्सअप करना है। अच्छा ठीक है, यहां पे डी आ रहा है, सभी का डी आ रहा है भैया, तो डी करेक्ट आंसर है। अर्ली वैदिक में तो भैया क्या आ गए थे, अपने सारे वेद आ गए थे। कौन से आ गए थे? ऋग्वेद था, ठीक है। उसके बाद आपके तीन वेद और थे, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद, ठीक है, ये याद रखेंगे। लेटर वैदिक में कौन थे भैया? जैनिज्म और बुद्धिज्म। यहां पर 563 बीसी में जहां पर बुद्धिज्म का जन्म हुआ, ये भी याद रखेंगे। ओल्डेस्ट वेदा ऋग्वेद है, वेरी गुड। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है आपके सामने, Which instrument is used to measure the level of humidity? आर्द्रता के स्तर को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? हाइड्रोमीटर, गैल्वेनोमीटर, फैथोमीटर और हाइग्रोमीटर। यहां पे देखिए कंफ्यूज मत होइएगा, बहुत से लोग कंफ्यूज। अच्छा यहां पे हाइग्रो हाइग्रो आ गया है ऑप्शन, कुछ लोग ए कह रहे हैं, तो देखिए कंफ्यूजन हो गई। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा हाइग्रोमीटर, ठीक है। अब कुछ लोग हाइड्रोमीटर कह रहे हैं, तो यहां पे देखिए ऐसे याद कर सकते हो कि डेंसिटी को अगर मेजर करना है, किसको? डेंसिटी, तो वो आएगा हाइड्रोमीटर। यहां पे देखिए डी आ रहा है हाइड्रो में, तो डेंसिटी ऐसे याद कर सकते हैं। और ह्यूमिडिटी किससे होगा? हाइग्रोमीटर से। गैल्वेनोमीटर से क्या होगा? करंट। क्या होगा? करंट को मेजर करेंगे। फैथोमीटर से क्या करेंगे? डेप्थ। क्या मेजर करेंगे? डेप्थ। लैक्टोमीटर से मिल्क, ठीक है, मिल्क की प्योरिटी, ये भी याद रखना है, ठीक है, वेरी गुड। अगले प्रश्न की तरफ बढ़े। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर, In which viceroy reign did local self government begin in India? किस वाइसराय के शासनकाल में भारत में स्थानीय स्वशासन शुरू की गई? लॉर्ड रिपन, लिटन, कर्जन और चेम्सफोर्ड।
सौरभ ने कहा सर रिपन, नीरज कह रहे हैं Ripon, Prasanjit, struggler, Praniti, captain Morgan. तो यहां पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा लॉर्ड रिपन। क्या होगा? लॉर्ड रिपन होगा, ठीक है। लोकल सेल्फ गवर्नमेंट मतलब यहां पे डिसेंट्रलाइजेशन किया गया। क्या? डिसेंट्रलाइजेशन। और डिसेंट्रलाइजेशन आया कहां से? आर्टिकल 40 से। कहां से? आर्टिकल 40 डीपीएसपी, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब यहां पे जब पंचायत सिस्टम आया तो पंचायत सिस्टम कितने टीयर में आया? थ्री टीयर में आया, ठीक है। और सबसे पहले जब आया पंचायत वो कहां पर आया? नागौर जिले में आया, राजस्थान में, ठीक है, ये याद रखेंगे। और यहां पे सबसे ऊपर थ्री टीयर में क्या होता है? तो वो होता है जिला परिषद। क्या होता है? जिला परिषद, ठीक है, ये भी याद रखना है। हाँ, 1959, वेरी गुड, ईयर भी दोस्तों लोग को याद है तो वेरी गुड दोस्त। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। लेकिन गाइस देखिए यहां पे 285 हम लाइव हैं, लेकिन लाइक सिर्फ 179। इसको फटाफट से 220 के ऊपर करते हैं। हाँ, जिला परिषद सबसे ऊपर होता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है आपके सामने, Hornbill festival is celebrated in which of the following state? बहुत इजी सवाल, बहुत बार किया गया भैया, कल्चर का क्वेश्चन मतलब आर्ट एंड कल्चर का क्वेश्चन है। हॉर्नबिल उत्सव निम्नलिखित में से किस राज्य में मनाया जाता है? नागालैंड, मिजोरम, आसाम और अरुणाचल प्रदेश। यहां पे सबा कह रहे हैं सर नागालैंड, प्रतीक्षा, सौरभ, बीरबल, हिमांशु, प्रतीक, सोनाली, अफसाना, बहुत बढ़िया, विराट, वेरी गुड। यहां पे करेक्ट आंसर होगा नागालैंड। देखिए यहां पे ट्राइब कौन सी पाई जाती है? नागा ट्राइब पाई जाती है, ठीक है। मिजोरम में कौन सी ट्राइब पाई जाती है? मिजो ट्राइब पाई जाती है, ठीक है। आपको यह भी याद रखना है, मेघालय में कई बार पूछते हैं तो कौन सी ट्राइब पाई जाती है, तो वो क्या है? गारो, जैंतिया और खासी। ये यहां पर क्या है? माउंटेन भी हैं और यहां पर ये जो जनजाति रहती है वो रहती है, तो उन्हीं के नाम पर इसे रखा गया है। अच्छा अच्छा, निधि कह रहे हैं सर नागा कुकुम्बर को जीआई टैग भी मिला है। हाँ ठीक है, बहुत बढ़िया, वेरी गुड। सर्दी खांसी, ओके, कैप्टन मॉर्गन ने कहा सर्दी खांसी, सही बात है, वो खांसी ही है, ठीक है। Under whose kingship fourth Buddhist council was held, किसके अधीन चौथे बौद्ध परिषद का आयोजन की हुआ था? अशोका, काल अशोक, कनिष्क और अजातशत्रु। लोग कह रहे हैं sir Kanishka Kanishka Kanishka, okay okay, मतलब ऑप्शन नंबर थ्री के साथ जाना चाह रहे हैं हम। भाई कोई तो गलत दो आंसर।
सारे लोग सही दे रहे हैं। कैप्टन मॉर्गन कह रहे हैं सी, स्ट्रगलर कह रहे हैं, एम कह रहे हैं, तो वेरी गुड। यहाँ पे कनिष्क करेक्ट आंसर होगा। देखिए कनिष्क कौन सी डायनेस्टी को बिलोंग करते थे? कुषाण डायनेस्टी को बिलोंग करते थे, ये भी याद रखेंगे। सबसे पहला जो हुआ था वो अजात शत्रु ने किया था। ये कौन सी डायनेस्टी से थे? ये हरियंका डायनेस्टी से थे, ये भी याद रखेंगे। सेकंड जो हुआ था वो कौल अशोक ने किया था, वो भी हरियंका डायनेस्टी से थे अशोक। फिर उसके बाद आए कहां पर? थर्ड में, कहां पर आए? थर्ड में ये मौर्यन डायनेस्टी से थे। और फोर्थ जो किया था वो किया था कनिष्क ने। तो पहला अजात शत्रु, दूसरा काल अशोक, तीसरा अशोक और चौथा कनिष्क, याद रखेंगे। हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। Which of the following is not a member of ASEAN? निम्नलिखित में से कौन आसियान का सदस्य नहीं है? फिजी, कंबोडिया, सिंगापुर और वियतनाम। सौरभ ने कहा है फिजी, एम कह रहे फिजी, प्रमीत, क्या बात है आज एम, सौरभ सारे के सारे लोग बिल्कुल टक्कर में हैं, क्या बात है। ओए होए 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 मजा आ गया। यहां पे सभी के भाई आंसर फटाफट से। प्रतीक्षा स्किप कर रहे हैं इस क्वेश्चन को, ये तो बहुत आसान सा क्वेश्चन था। ये यहां पर करेक्ट आंसर फिजी होगा। क्या होगा? फिजी होगा। बाकी कंबोडिया, सिंगापुर, वियतनाम इसके पार्ट हैं। यहां पर कितने? दस कंट्री हैं, ठीक है। और आपको ये होमवर्क है, कौन सा? फिफ्थ होमवर्क। आपको बताना है कि कितने उन कंट्री के नाम कौन कौन से हैं, ठीक है। चलिए अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, लेकिन एक बार फिर से वही गुजारिश, फटाफट से सभी लोग लाइक करेंगे जिससे मुझे भी मजा आए और आपको भी मजा आए। हाँ अरविंद फिजी करेक्ट है, Krishna very good, is the correct answer. आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने, what is the viability of seeds? बीजों की व्यवहार्यता क्या है? Presence of temperature, excretion in seeds, respiration of seeds, presence of life in seeds. बताइए। यहां पे ठीक है, रिम्पा बोल रहे हैं 1966, एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन डी ऑप्शन आ रहा है लोगों का। कुछ लोग कह रहे हैं सर सी होगा यहां पे, तो यहां पे करेक्ट आंसर भाई, यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो डी होगा, presence of life in seed. क्या होगा? Presence of life in seed, क्योंकि वायबिलिटी की बात की गई है, व्यवहार्यता की बात की गई है। ठीक है, अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, where is the famous Meenakshi Amman temple located? प्रसिद्ध मीनाक्षी अम्मन टेम्पल कहां स्थित है? मदुरई, तिरुवनंतपुरम, तिरुपति और महाबलीपुरम।
ए ऑप्शन आ गया है सबका मदुरई। कुछ लोग डी कह रहे हैं, डी मतलब महाबलीपुरम। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा मदुरई। क्या होगा? ऑप्शन नंबर वन मदुरई, जहां पे मिलता है कौन सा? मीनाक्षी टेम्पल। अगर कामाख्या टेम्पल बोल देता तो वो मिलेगा आपको आसाम में, ठीक है, तो ये भी याद रखेंगे। और आपको महाबलीपुरम में एक हम्पी मिल जाएगा, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, the Mughal emperor dash adopted the Alamgir. Mughal सम्राट डैश ने आलमगीर उपाधि धारण की थी। औरंगजेब, अकबर, जहांगीर और शाहजहां। यहां पे लोग कह रहे हैं सर औरंगजेब होंगे, औरंगजेब, ठीक है भैया। स्किप किया है अजय ने, कोई बात नहीं। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा, हाँ यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा औरंगजेब। अभी हमने देखा था इनको क्या कहा जाता था? जिंदा पीर। क्या बोलते थे? जिंदा पीर, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। लेकिन एक बार सभी लोग फटाफट से लाइक करेंगे। ऑरेंज, ओके, औरंगजेब को ऑरेंज, ठीक है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न आपके सामने ये रहा, National Science Day is celebrated on. राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 28 जनवरी, 28 अप्रैल, 28 फरवरी और 28 मार्च। यहां पर आ गया है 100% सर थर्ड ऑप्शन होगा 28 फरवरी, 28 फरवरी। तो यहां पर करेक्ट आंसर जो है वो आपका 28 फरवरी ही है। Option number three is the correct answer. ये किसकी याद में मनाया जाता है? तो सीवी रमन की याद में, क्योंकि उन्होंने एक इफेक्ट दी थी जो कि थी रमन इफेक्ट। कौन सी थी? रमन इफेक्ट। इनको नोबेल प्राइज मिला था, नोबेल प्राइज मिला था, कौन से ईयर में मिला था आपको बताना है। नोबेल प्राइज कब मिला था? प्रसन्नजीत ने सबसे पहले जवाब दिया है सर कि 1930 में मिला था। फिर आ, यहाँ पे अर्नब ने कहा है, सौरभ, सभी लोगों ने फिर जवाब दे रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा 1930। क्या होगा? 1930। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना इज रिलेटेड टू। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना डैश से संबंधित है। Low cost affordable housing, upgrading skills and training, undisclosed income declaration, development of tribal people.
यहां पे ए कहा है कैप्टन मॉर्गन ने, मतलब लो कॉस्ट अफोर्डेबल हाउसिंग। <clears throat> बाकी लोग क्या कह रहे हैं? स्किप कर रहे हैं, ओके। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर थ्री, क्या? अनडिस्क्लोज इनकम डिक्लेरेशन। ठीक है, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना किससे रिलेटेड है? अघोषित आय की घोषणा। ठीक है, हाँ ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। वेरी गुड प्रसन्नजीत। अगला प्रश्न है, television was invented by, television का आविष्कार डैश ने किया था। J L Baird, Hawkinson, Louis Braille, none of the above. ठीक है, यहां पे आ, ठीक है ऑप्शन नंबर ए कह रहे हैं कैप्टन मॉर्गन, नीरज, अभिषेक, प्रदीप। ठीक है, यहां पे करेक्ट आंसर होगा जे एल बेयर्ड। ठीक है, यहां पर करेक्ट आंसर होगा। लुइस ब्रेल ने ब्रेल लिपि, कौन सी भैया? ब्रेल का खोज किया था, ब्रेल लिपि। ठीक है, जहां पर आप जो ब्लाइंड लोग लोग होते हैं वो लोग पढ़ाई कर सकते हैं। हाँ, अगले प्रश्न पे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आपके सामने, Who has been crowned the winner of Miss World 2022? Miss World 2022 की विजेता का ताज किसे पहनाया गया है? नवदीप कौर, जेनिफर ले, कैंडिस अब्राहम और शैलिन फोर्ड। यहां पे लोग कह रहे हैं सर थ्री होगा, थ्री होगा ऑप्शन, मतलब डी होगा। कुछ लोग कह रहे हैं प्रिया, अरविंद, सूफी, कैप्टन मॉर्गन ने कहा है सर फोर्ड, मतलब फोर्ड की गाड़ी के साथ जाएंगे, मतलब शैलिन फोर्ड। मजाक कर रहा हूं, यहां पे करेक्ट आंसर जो है वो है शैलिन फोर्ड। ठीक है, हाँ कैप, हाँ रिम्पा बिल्कुल करेक्ट है यहां पे। आगे बढ़ेंगे अगले प्रश्न की तरफ। ठीक है, हाँ दिव्यांश बिल्कुल करेक्ट है आपका, प्रमीत वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं, यहां पर है which day will be celebrated as national startup day, किस दिन को राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस के रूप में मनाया जाएगा? 15 जनवरी, 16 जनवरी, 17 जनवरी और 18 जनवरी। वॉरियर ने कहा है सर 16, आरती कह रहे हैं 16 होगा, नीरज कह रहे हैं, प्रसन्नजीत कह रहे हैं, अरविंद, सिद्धि, इंदुजा, वेरी गुड। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा 16 जनवरी। क्या होगा? 16 जनवरी। चलिए आगे बढ़ेंगे एक बार, लेकिन गाइस सभी लोग एक बार लाइक करेंगे, ठीक है। हाँ 16 जनवरी is the correct answer. Ajay, Prasanjit, हाँ आर्मी डे 15 जनवरी, वेरी गुड।
आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। In January 2022, a group of entrepreneurs has joined together to form which of the following organization? जनवरी 2022 में उद्यमियों का समूह निम्नलिखित में से किस संगठन का गठन करने के लिए एक साथ आए हैं? Canadian Hindu chamber commerce, Japanese Hindu chamber commerce, Russian Hindu chamber commerce और चाइनीज हिंदू चैम्बर कॉमर्स। लोग कह रहे हैं कैनेडियन, यहाँ पे अजहर कह रहे हैं सर कैनेडियन होगा, विवेक कह रहे हैं सर ऑप्शन नंबर टू, रिम्पा ने कहा सर जापान होगा, यहाँ पे कैम्बोर कह रहे हैं सर वन होगा ऑप्शन नंबर, सौरभ जा रहे हैं ए के साथ, कुछ लोग स्किप कर रहे हैं। यहां पे करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, मतलब one, Canadian Hindu chamber of commerce. ठीक है, हाँ चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न, ओ हो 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 हो, यहां पे अपना समय होता है समाप्त, जहां पर आज हमने मॉक टेस्ट क्या किया 16, बहुत अच्छे तरह से किया, लोगों ने एकदम दम लगाकर फाइट की है, फतेह प्राप्त किया है। इसी तरह से आगे भी करते रहेंगे, क्योंकि आपको पता है रोज आईसीएआर की क्लास जो होती है वो कब से कब होती है, दो से तीन बजे, और सीजीएल की क्लास, एसएससी सीजीएल की क्लास जो होती है वो होती है शाम को छह से सात बजे। तो यहां पर ज्वाइन करना ना भूलें। अगर आपको पीडीएफ चाहिए है तो पीडीएफ के लिए आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, जो कि टेलीग्राम ग्रुप है, वो कौन सा है, गौरव मौर्य सर testbook, आप सर्च करिएगा आपको ग्रुप मिल जाएगा, आपको ज्वाइन कर लेना है, वहां सारी पीडीएफ अपडेट की जाती हैं। ठीक है, तो यहां पर तैयारी करते रहेंगे दोस्त, हार नहीं मानेंगे। ठीक है, और घर बैठ के पढ़ाई करिएगा और अपना ख्याल रखिएगा, क्योंकि अभी तो पिक्चर बाकी है मेरे दोस्त, क्योंकि एग्जाम अभी बाकी है, तो तैयारी छोड़नी नहीं है। और तब तक के लिए आपका दोस्त आपसे अलविदा लेता है। जय हिंद, जय भारत।